पर आएए दोस्तों दिखाते हैं आपको ये फरेमिंग कबाड कैसे बनाते हैं देखिए देखिए दोस्तों इधर सिर्फ प्लाई का लगाके इधर बीडिंग पट्टी लगा है और यहाँ पे डायरेक्ट इसी पे मिजागरण लगा है इसको फरेमिंग पथर वौला कबाड बोलते हैं देखिए इसमें पत्थर लगा है पूरा मार्बल का भी ऐसा ही होता है और ये पूरा कबाड देखिए और नीचे दो ड्रावर आगे खुलो भाई देखिए नीचे दो ड्रावर है ये इधर भी है ये थोड़ा हम लोगों ने देशी टाइप बनाया है दोनों बनाते हैं और कबाड में देखिए दोस्तों यहाँ पे हेंगर आएगा यहाँ पे हेंगर आप पत्थर में होल डायरेक करके होल लगा करके भी कर सकते हैं इधर भी कर सकते हैं एरोलाइट से लगा के ऐसा चिपका भी सकते हैं इसमें hole नहीं पाड़ना है तो भी रहता है और ये कबाड का दूसरा हिस्सा है ये देखिए दोस्तों ये कितना बड़ा कबाड है और ये आप इसमें कपड़ा रख सकते हैं तीन प्रेस किया हुआ कपड़ा एक दो तीन और अगर आप चाहे तो इसमें एक नीचे में तीजोरी भी करवा सकते हैं और ये दो कपड़ा रखने के लिए और आपका इदर एक हेंगर पाइप वाला हेंगर आ जाएगा इसमें भी वेड रोवर है देख लीजिए दोस्तों पत्थर में भी उपर से प्लाई लगाएं हैं नीचे पत्थर है उपर से प्लाई और ड्रोवर उसमें दो बनाएएं और ये कंसिल हैंडल लकड़े का हैंडल है दोस्तों ये कितना उठावाता इसमें पॉलिस होगा बढ़ियां लगेगा और उसके बाजू में ड्रेसिंग है दोस्तो देखिए ये ड्रेसिंग पूरा देखिए और नीचे तीन खाने है नीचे तीन रोर है एक हो गया ये दो हो गया और ये तीन हो गया दोस्तो अभी थोड़ा बहुत काम इसमें करना बाकी है थोड़ा थोड़ा बाकी है और ये मेर अब देखो आप सोच रहे होंगे, मेरर कहां लगाएंगे, दरवाजा तो कंप्लिट कर दिया, तो मेरर तो दोस्तों मेरर इसके उपर ही आएगा डायरक, इसके उपर सिलिकोन से चिपका के लगाएंगे, और यहां से आपन खड़ा हो के, यहां से देख सकते हैं मेरर, पूरा अब यह complete नहीं हुआ है अब इसके उपर वाला पाट जो कबार यह वाला है तो इसके उपर वाला पाट देखिए अब यह मारिया है उपर का खोलिए जरा यह देखिए दोस्तों यह मारिया है मारिये में कोई भी सामाना रख सकते हो उदर इतना बड़ा है देखो दोस्तों और ये एंट्री है बेट रूम के अंदर आनेगा और ये मार्बल है ये पूरा जितना था ये मार्बल था प्लाई डाल के सनमय का लगा कि पूरा आमने इसको फरनीचर में कन्वर्ट कर लिया पूरा पत्थर था पहले अभी फरनीचर में कन्वर्ट हो गया है देख लिए